उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ तीन, हमारा रहन सहन, भाग चार, इकाई और दहाई समूहों में गिनना, पृष्ठ इक्यासी। नीचे दिए गए दस रुपए के नोटों और एक रुपए के सिक्कों से कुल कितने रुपए बनते हैं? अनुमान लगाइए और उत्तर लिखिए। यहाँ पर एक तालिका है, इसके तीन खाने हैं। पहले खाने में लिखा है दस रुपए के नोट, दूसरे में लिखा है एक रुपए के सिक्के और तीसरे में लिखा है कुल रुपए। क, दस रुपए के तीन नोट जमा एक रुपए के सिक्के चार बराबर कुल रुपए चौंतीस। ख, दस रुपए के तीन नोट जमा एक रुपए के दो सिक्के बराबर रिक्त स्थान। ग, दस रुपए का एक नोट जमा एक रुपए के आठ सिक्के बराबर रिक्त स्थान। घ, रिक्त स्थान जमा एक रुपए के दो सिक्के बराबर कुल रुपए बाईस। ड़, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर कुल रुपए बत्तीस। च, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर कुल रुपए चालीस। छ, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर कुल रुपए बयालीस। अब आप इस तालिका में दिए गए रिक्त स्थानों में दस रुपए और एक रुपए के सिक्कों की मदद से स्वयं पूरा करें। शिक्षक निर्देश, सहभागियों को बताएँ कि 10-10 के समूह में गिनने से बड़ी-बड़ी संख्याओं को गिनना आसान हो जाता है। ये समझ भी विकसित करनी है कि 10 इकाइयों से मिलकर दहाई बनती है। पृष्ठ बयासी। रहीम के पास पचास रुपए हैं, जिसमें दस रुपए के चार नोट हैं और एक रुपए के दस सिक्के हैं। यहाँ पर दस रुपए के चार नोट दिखाए गए हैं और साथ ही एक रुपए के दस सिक्के भी हैं। अब आप इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, रहीम ने अपनी बहन के लिए पंद्रह रुपए की चूड़ियाँ लीं। उसने दुकानदार को कितने नोट और कितने सिक्के दिए? रिक्त स्थान दस रुपए का नोट, रिक्त स्थान एक रुपए के सिक्के, बराबर दहाई रिक्त स्थान, इकाई रिक्त स्थान। ख, रहीम ने बाईस रुपए की चाट भी खाई। दुकानदार को रहीम ने कितने नोट और कितने सिक्के दिए होंगे? रिक्त स्थान दस रुपए का नोट, रिक्त स्थान एक रुपए के सिक्के, बराबर दहाई रिक्त स्थान, इकाई रिक्त स्थान। ग, रहीम के पास अब दस रुपए के कितने नोट और एक रुपए के कितने सिक्के बचे हैं? रिक्त स्थान दस रुपए का नोट, रिक्त स्थान एक रुपए के सिक्के, बराबर दहाई रिक्त स्थान इकाई रिक्त स्थान। शिक्षक निर्देश, रुपए, मिठाई के डिब्बे एवं फूलों की माला द्वारा सहभागियों में इकाई तथा दहाई की समझ विकसित करने की एक शुरुआत की गई है। सहभागियों को स्वयं अपने अनुभवों से ऐसा करने का अवसर दें। ऐसी अन्य संख्याओं को लेकर सहभागियों को प्रोत्साहित करें कि वे उनमें कितने दस दहाई और कितने एक इकाई होंगे पता लगाएँ।